तो वेलकम गाइस वेलकम टू एड़ोप फोटोशॉप टूटोरियल 2020 सो बात करेंगे नए आगे के दो टूल्स के बारे में या चार टूल्स के बारे में या जितना मन होगा उताब तक करेंगे चलो करते हैं शुरू देखते हैं सबसे पहले मैं आपको कुछ important websites बताना चाता हूँ कि कहां से आप अगर नॉर्मली अगर आपको photos, editing कले चाहिए कहां से आप लो सबसे famous, सबसे प्यारी website जहां से most of the pick मेरी आगे की series की मैं उठाऊंगा वो है unsplash.com HD नी, full HD नी, super HD quality आपको देगा और वो भी free of cost so आप उधर से जरूर उठाएगा and वही आपको दिखाता हूँ, so यही कुछ photos अच्छे-च्छे unsplash.com पे जिसमें से हम यह वाली photo पे काम करने वाले हैं, क्योंकि मैं कोई लड़गी बड़ी प्यारी लगी, सिधा download कर रहू है photo, click किया and allow कर देदे, download हो जाएगी photo, thanks thunks हम बात में कहलेंगे, आदत है नहीं हम Indians है, so चलते आगे, photo सिधा drag and drop and सिधा आगे जाके तुम रख दोगे, इस बार पे, जैसी रखोगे, तुमारी photo load होईगी है, अपने आप, जो भी उसकी setting है, pixel, pixels की, जो हम new file create करने पे खोल रहे थे, वो करने की जरुदनी, अपन title वाला create किया था, यह था ना, untitled 2, 1280 by 720p, इसका resolution 50% पर है, and यह 12.5% पर इतनी high quality की देखे है, सोचो इसकी quality के तनी बढ़ी होगी, ठीक है, so यह बहुत high quality की photo है, control plus, बिल्कुल भी नहीं फटरी, दाथ भी देख सकते हैं आप इसके, so देखो, इतनी high quality की photos, unsplash.com आपको provide कर रहा है, ठीक है, unsplash.com आपको इतनी high quality की photo provide कर रहा है, जरूर देखिए, so इसी में आगे बात करते हैं, हम, यहां कुछ और tools की बात कर रहे हैं, थोड़ी दिर तक रखेंगों तो आपको object selection tool दिख रहा होगा, quick selection दिख रहा होगा, magic wine दिख रहा होगा, सबसे पहले मैं magic wine tool बताता हूँ, ठीक है, magic wine tool क्या करता है, इधर आपको कुछ panels दिख रहे हैं, अलग-अलग तरह हैं कि, सबसे पहले मैं आपको यहां tolerance बता दिता हूँ, and contagious, and non contagious क्या है, sample, all layer का क्या मतलब है, यहां मैं red पे click करूँगा, तो यह सारा red color जहां भी होगा, उठा लेगा, ठ लेकिन आप देख रहोगे, सारा red color नहीं select कर रहा, कुछ-कुछ रहां दे रहा है, वो इसलिए क्योंकि हमने इसकी tolerance कम कर रहे है, tolerance 50% करके, वापस click करो, अभी थोड़ा बहुत रहा है, again tolerance थोड़ी बढ़ाओ, कि red color इतना को उठा ले, ठीक है, उठा लिया, हाथ का सारा उ उठा लिया, यहां का भी उठा लेगा भी थोड़ी देर में, अब contiguous पे एक बार click करो, and up click करो, सारा एक साथ उठाएगा, एक बार दिखाए आपको वापस, यह था, अगर मैं up click कर रहूं contiguous में, तो सारा एक ही बारी में वो उठा लेगा, ठीक है, so contiguous का यह फाइद है, तो यह हमने red color select कर लिया, अब मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इसका control J दबा रहा हूँ, इसकी copy select कर रहा हूँ, and इसको hide कर रहा हूँ, simply इसका red color setter का हमने copy करके निकाल लिया, copy करके निकाल लिया, किसके लिए का मैं बताता हूँ अभी, आप लोग सोच रहोंगे, मैं ऐसी कु किसी एक singer की शकल थी, वो select की, ऐसी अलग-अलग singer की शकल select करके, मैंने एक poster त्यार किया, जो की एक मेरा different channel है, उसका मैं एक channel भाई साब नहीं चलाता हूँ, मैं multiple channels चलाता हूँ, धिरे-धिरे जैसे आप मैं को देखोगे, आप जानोगे, कि मेरे पास एक channel नहीं, मेरे पास बहुत से channel है, जो कि अच्छा काम कर रहे है, और मैं अपने channel के साथ साथ दूसरे channel की creative team के साथ भी काम करता हूँ, ठीक है, तो चलते हैं, and इसको हटाते है, unsplash.com वाली picture पर चलते हैं, ठीक है, ये तो एक काम था मारा magic tool का, magic tool का, हाना, अब मैं वापिस इसी पर जाना चा चाता हूँ, and अपने इस कपड़े को select करना चाता हूँ, ठीक है, यहाँ अगर मैं ये वाला tool select करता हूँ, and click करता हूँ, तो जिस हिस्से पे जो पहले वाला हिस्सा था, ये पूरा था, and मैंने ये वाला select किया, तो दोनों में जो common है, जैसे इदर आपको दिख रहा होगा दोनों में जो common है, पहले वाले selection में, अभी वाले में, वो आला part select हो जेगा, दोनों में common कौन सा part हुआ, no pixels are selected आ रहे, ctrl z, ctrl z, यहाँ click करता हूँ, क्या हो गया, सब ये वाला part मारा common part select हो गया, ठीक है, अब अगर मैं ये वाला करूँ, इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि सारा part उदर उदर minus होजेगा, जहाँ-जहाँ select है, for example, मैंने ये select किया, ठीक है, मैं चाहता हूँ, भाई साब, मेरा ये part minus होजे, तो नया वाला part नीचे दिख रहा है, उसको हम minus कर देंगे, latest analysis, so click करूँगा, सारा minus होजेगा, ठीक है, plus plus, पहले वाला select and बात में, ये ब select करे जा रहे, so new parts हम select करे जा रहे, so ये उसके काम आता है, कुछ new parts select करने के, ठीक है, अब इसमें से में को ये वाला part हटाना है, minus करना है, उस पर भी दिख रहा होगा, cursor पे minus sign आ रहा है, हटा दिया, minus कर दिया, ठीक है, so इसके लिए काम आते है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, थोड़ी देर तरह पकड़ कर रखेंगे, quick selection tool आपको दिखेगा, plus से हम object select करेंगे, and ये मैडम जी को हमने select करना शुरू करना है, ठीक है जी, and यहां मैं धीरे-धीरे मैडम जी को select कर रहा हूँ, बालों को लेना थोड़ा सा मुश्किल होता है, क्योंकि अव्वेसी बात है, बाल है, and इनके color भी अलग अलग है, बालों को लेना हमारे थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, ठीक है, object हम easily select कर सकते हैं, ये देखो, easily ये auto enhancing tool आपका select कर देगा, यहां से हमने auto enhance कर रखा है, so easily आपका अपने आप पकड़ता रेगा जो इसका end border होगा, जो इसका end border होगा, वो अपने आप पकड़ लेगा, ठीक है, मैंने या click किया, end border अपने आप पकड़े जा रहा है, ठीक है, simply यहां से कर देते है, and यहां कर देते है, ओके, तो अब मैं इसको control जे करता हूँ तो मैडम जी हमारी बाहर निकल के आ गई है मैडम जी हमारी बाहर निकल के आ गई है ठीक है जी इसी के अलावा हमारा एक और tool है इसको again delete कर देते हैं इसी में एक और tool है हमारा object selection object selection क्या करता है देखते है सीधा square बनाया है मैंने यह क्या करेगा object को automatically select कर लेगा कुछ hard काम करने के हमें जरुरत ने पड़े simple हम control जे दबाएंगे and हमारा object automatically जो हमने select किया वो automatically select होके आजेगा यह इसका एक बहुत अच्छा feature Adobe 2020 में आया है Adobe 2020 में बहुत अच्छा feature है और आप देखो तो बाल भी इसने बहुत प्यारे तरीके से लिया जो की हम quick selection से नहीं ले पा रहे थे वो भी काम इसमें बहुत प्यारे तरीके से कर दिखाया है so object selection ने यह काम अब यहाँ देखो quick selection कितनी जल्दी काम किया ठीक है so object selection का यह एक बहुत अच्छा tool है जो Adobe 2020 में आया है जो पहले नहीं था Adobe 2020 इसको लाया है और बहुत अच्छा जबरदस लेके आया है so यह एक market का सबसे प्यारी चीज़ है ठीक है so यह था मारा crop tool जो है यह था मारा selection tool कि कैसे हम select करेंगे ठीक है जी quick selection में बता दिया magic one में बता जे so I hope आपको यह selection tool की presentation अच्छी लगी होगी अच्छी लगी है like, share, subscribe जरूर करना thank you अच्छी लगी होगी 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 है